उधम सिंह नगर के रुद्रपुर में पुलिस को एक बड़ी सफलता हासिल हुई है, जहां पुलिस ने आईलेट्स के मैनेजर का अपहरण कांड को अंजाम देने वाले चार आरोपियों को गिरफ्तार किया। दरअसल रुद्रपुर के आवास विकास स्थित आईलेट्स के मैनेजर को अज्ञात बदमाशों ने अपहरण कर परिजनों से 50 लाख की फिरौती की मांग की गई थी। वहीं अपहरण की सूचना पर पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ था, जिसके बाद परिजनों की तहरीर पर मुकदमा दर्ज कर पुलिस ने मैनेजर को अपहरणकर्ताओं से सकुशल बरामद कर लिया है, जबकि अपहरण की वारदात को अंजाम देने वाले चारों आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
टीम्स और सतर्कता बरतने वाले टीम्स के अलावा विक्टिम के साइड हो गया और मुख्य रूप से मीडिया जिन्होंने सनसनी खोज नहीं किया और हमारा पुलिस की टीम्स का साथ दिया, तो इसलिए आज जो है सतवंत हमारे बीच में जिंदा है और किसी भी तरह का एक जान के लिए हानि नहीं हुआ है। तो अभियुक्त, चारों अभियुक्त के कब्जे से जो है कुल मिला के एक स्विफ्ट कार, 94,000 रुपीज़ पैसा, एक आदत मोटरसाइकिल, घटना में प्रायोजित दो तमन, दो पिस्तल, ये हाई क्वालिटी नकली पिस्तल होते हैं, एयरगन पिस्तल से, और जो है चार आदत मोबाइल फ़ोन भी बरामद हुआ है।
पुलिस ने आरोपियों द्वारा मैनेजर से छीने गए चौरानवे हजार रुपए और घटना को अंजाम देने के दौरान प्रयुक्त कार, एक बाइक, दो नकली पिस्टल, चार मोबाइल बरामद किए हैं। तीन आरोपी यूपी के रहने वाले हैं, जबकि एक आरोपी खटीमा का रहने वाला है। फिलहाल पुलिस द्वारा इन सभी आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। पंजाब केसरी टीवी के लिए उधम सिंह नगर से निजामुद्दीन शेख की रिपोर्ट।